Hello friends, welcome to little tech info. आज के वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ realme buds wireless pro को ओपन करके इसके अंदर क्या है, कैसे है। मैं इसका मेन बोर्ड एरिया नहीं खोलूँगा और वैसे ज़्यादा भी ज़्यादा कुछ है नहीं मेन बोर्ड एरिया में। यहाँ एक पीसीबी होगा और इसे खोलने के लिए दोस्तों आपको ये जो शील्ड हटानी पड़ेगी और उसके बाद शायद इसका बटन निकल जाएगा और खुलेगा ये पीछे से ही, ध्यान रखिएगा। और इसको हीट बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि ये प्लास्टिक है। तो इसे खोलना कैसे है मैं आपको बता देता हूँ। तो इस वाले सेक्शन को मैंने कैसे खोला है मैं आपको ये बता देता हूँ पहले। तो इस वाले सेक्शन को खोलने के लिए दोस्तों मैंने जो है सबसे पहले ये हटा दी थी, जबकि ये हटाना नहीं था, मैं आपको भी नहीं हटाना है। यहाँ पर आपको छोटा सा लॉक दिखेगा तो इसका भी कुछ नहीं करना है। तो ये खोलते वक्त जो है अपने आप ही ऐसे ही टूट जाएगा, तो इसका कोई रोल भी नहीं है ज़्यादा कुछ, क्योंकि यहाँ पर ये चिपका होता है। तो दोस्तों इसको जो ना ऐसे प्लायर से पकड़ के पीछे की तरफ आपको ऐसे धीरे धीरे ट्विस्ट करके खोलना है। अगर आपको आइडिया नहीं मिल रहा है तो आप मेरा जो बड्स वायरलेस जो पहले वाला है इसका realme का, उसका वीडियो आप देख सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर realme के जो प्लेलिस्ट में आप जाके उसको देखिए, जो बड्स वायरलेस का जो मेरा लास्ट वीडियो है ओपनिंग का, उसको देख लीजिए। क्योंकि जो मैंने सब सबसे पहली बार इसको ओपन किया था तो उसमें मैंने हीट किया था, जिसकी वजह से वो भी अच्छे से खुला नहीं था हीट करने से, और जो है वायर ब्रेक व्रेक हो गई थी। तो ध्यान रखिएगा खोलते वक्त जो है बहुत केयरफुल रहना है आपको इसको खोलते वक्त, कि आप धीरे धीरे खोलें, बिल्कुल पीछे की तरफ खींचना है आपको धीरे धीरे, और ये डालते रहना है आपको थोड़ा थोड़ा। ये है आइसोप्रोपिल अल्कोहल, पीसीबी क्लीनर या थिनर जो भी आप लोग कहते हैं, तो आपको ये डालते रहना है। और इसको दोस्तों ये खींचने के बाद जो है आपका जो है ना ऐसे रहेगा, ये पीसीबी इसके अंदर आपको मिलेगी और ये आपको खींचने के बाद इतना आ जाएगा। तो आपको इसको अब दोबारा इतने से ज़्यादा नहीं खींचना है, ध्यान रखिएगा, इससे ज़्यादा नहीं खींचना है। उसके बाद जो है आपको ऐसा प्लास्टिक का टूल लेना है इस तरीके का, और दोस्तों इसके लॉक पे, ये देखिए लॉक पे जब आप इसको फंसा के अंदर की तरफ पुश करेंगे तब ये इधर से धीरे धीरे निकल जाएगा, ध्यान रखिएगा। इसकी battery पर डबल साइड टेप लगा हुआ है, तो डबल साइड टेप को सॉफ्ट करने के लिए आप ये आइसोप्रोपिल अल्कोहल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे मैंने इसको खोला है। फिर उसके बाद जब आप इसको इधर से पुश करेंगे तो ये जो है धीरे धीरे निकल जाएगा, ऐसे ये ऐसे निकल जाएगा। बाकी मैं आपको वायरिंग चेक करा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ कुछ ज़्यादा वायरिंग बोर्ड पर नहीं दी हुई है, इसकी सारी वायरिंग जो है इस तरफ है, यहाँ से गई हुई। बाकी जो पीसीबी पर है वो देख लीजिए यहाँ पे। अब ये जो है रेड वायर इसमें जो है battery की पॉजिटिव है, ग्रीन वायर जो है इधर से जो ग्रीन वायर आ रही है दोस्तों इधर से, ये टेम्परेचर का है और या फिर आईडी पॉइंट कह सकते हैं इसको। और ये ब्लैक वायर जो है इधर से जा रही है, जो इधर से, ये है battery की निगेटिव वायर। और यहाँ पर ऑरेंज वायर और ग्रीन वायर ध्यान रखिएगा, ये जो ऑरेंज वायर देख रहे हैं आप जो मैग्नेटिक स्विच में गई हुई है, यहाँ पर ऑरेंज वायर जो है ये ग्राउंड की है, ध्यान रखिएगा। देखिए ग्राउंड से यहाँ पर जुड़ी हुई है। और इधर green wire magnetic, green wire जो है मैग्नेटिक स्विच के लिए गई हुई है, ये पॉजिटिव जो पावर के लिए दी गई है, तो ध्यान रखिएगा ये बात। अब हम जो है battery देख लेते हैं। तो battery देख लेते हैं हम। battery जो इसमें लगी हुई है दोस्तों यह है 3.8 वोल्ट की, ये देखिए 160 एम एच की battery है, जबकि आपका जो realme बड्स था उसमें जो है बड्स वायरलेस उसके अंदर 110 या 120 एम एच की battery लगी हुई थी, तो इसमें थोड़ी ज़्यादा battery है इसलिए battery बैकअप इसका ज़्यादा है। तो 3.8 वोल्ट की battery है और उसमें शायद 3.7 वोल्ट की battery लगी हुई थी, तो इसमें 3.8 वोल्ट की battery लगी हुई है। तो देख सकते हैं आप 160 एम एच की battery है। और इसका जो मैक्सिमम वोल्टेज है ये देखिए 4.35 वोल्ट, तो इतना है। तो आपको जैसे ये 3.8 वोल्ट वाली battery जो है बहुत कम मिलेगी अभी मार्केट में, क्योंकि नई नई है, ब्लूटूथ में फ़ोन वगैरह में तो मिलती है। तो ये जो है आप इसमें 3.7 वोल्ट की भी battery लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी सी battery बैकअप कम होगी लेकिन आपका जो है चल जाएगा। अब देखिए ये मिनिमम वोल्टेज है दोस्तों, तो आपका जो 3.7 वाली वोल्ट की battery है वो 3.8 पे आते आते जो है लो हो जाएगी, तो यही फ़र्क मिलेगा आपको खाली। तो ना चलने से तो बेटर है कि आप वो battery लगा लीजिए। और ये देख सकते हैं ये बिल्कुल चाइनीज़ प्रोडक्ट है, क्योंकि ये चाइना सा देखिए चोंग पोंग लिखा हुआ है। तो आपने battery का स्पेसिफिकेशन देख लिया और इस पर मेड इन चाइना भी लिखा हुआ है। और मैं आपको इसका length, width and height check करवा देता हूँ। तो हाइट जो है दोस्तों देखते हैं कितना हाइट, तो हाइट है दोस्तों इसकी चार एम एम की हाइट है, ध्यान रखिएगा फोर एम एम की हाइट है इसकी, क्योंकि ये जो है देखिए दिखा देता हूँ मैं आपको, फोर एम एम की हाइट है इसकी। और इधर से भी आप देख लीजिए, ये देखिए फोर एम एम की हाइट है। और लेंथ चेक करते हैं battery की, तकरीबन उनतालीस से चालीस एम एम की जो है, यानी चार सेंटीमीटर की इसकी लेंथ है। अब हम विड्थ देख लेते हैं इसकी कितनी है, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक। और ये जो है दोस्तों ये आठ एम आठ एम एम, तो आठ एम एम की इसकी विड्थ है। तो ध्यान रखिएगा ये है आपका battery का साइज़। अब कोई भी battery आप परचेज कर रहे हैं इसमें लगाने के लिए, तो battery का साइज़ जो है वो स्पेसिफिकेशन यानी battery के जो डिस्क्रिप्शन होता है उसमें लिखा होता है इन्फो में कि वो जो है battery का क्या साइज़ है। तो साइज़ देख कर ही battery ख़रीदें। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि इन सब की battery कहाँ से ख़रीदें। देखिए दोस्तों, जो इंडिया में है इन सब का लिमिटेड जो है स्टॉक आता है, मतलब हम जो चाहे वो battery नहीं मिल सकती इंडिया में। तो इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा, इसमें हमें अल्टरनेटिव ही battery लगानी पड़ती है। तो कोई भी अल्टरनेटिव battery जुगाड़ करके आप लगाइए, क्योंकि यही एक सॉल्यूशन है। प्रॉपर battery दोस्तों ना आपको सर्विस सेंटर प्रोवाइड करेगी और ना ही बाहर आप, आपको मिलेगी। इस जैसी अल्टरनेटिव battery कोई भी आप लगा सकते हैं, आपका काम चल जाएगा। तो इस बात को ध्यान रखिए। और ऑनलाइन वगैरह के लोग लिंक मांगते हैं, मैं battery का लिंक दे दो। दोस्तों मेरे पास ऑनलाइन का लिंक नहीं होता है, मैं दिल्ली में रहता हूँ, तो मैं सारी जो अपने स्पेयर पार्ट्स वगैरह और जो भी कंपोनेंट मुझे चाहिए होता है मैं करोल बाग से लाता हूँ। तो जो भी दिल्ली में रहते हैं भाई वो करोल बाग जा सकते हैं और ले सकते हैं वहाँ से battery. और बस यही है। तो आपने battery देख ली, अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका magnetic switch and noise cancellation mic. तो आप ये देख सकते हैं इसमें स्पीकर थोड़ा बड़ा लगा हुआ है, उसमें जो है छोटा स्पीकर था, और इसमें ट्विटर भी लगा हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं कि एक्स्ट्रा फ्लैक्स जो जा रहा है, एक्स्ट्रा ये फ्लैक्स जो देख रहे हैं आप, ये ट्विटर का है। और ये स्पीकर है, ये स्पीकर की वायर्स हैं ब्लैक एंड रेड। और यहाँ पर देख सकते हैं ये है आपका मैग्नेटिक स्विच, और मैग्नेटिक स्विच के अंदर ही जो है ये ये माइक लगा हुआ है। ये नॉइज़ कैंसिलेशन माइक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ये जो कॉलिंग माइक नहीं है जैसे कॉल पे बात होती है, ये नॉइज़ कैंसिलेशन का माइक है। नॉइज़ कैंसिलेशन माइक इस वाले ईयरबड में दिया हुआ है, देख सकते हैं। ये जो होल बना हुआ है स्पीकर का होल नहीं है, ये नॉइज़ कैंसिलेशन माइक का होल है। इसी से आपका जो है नॉइज़ रिकॉर्ड होता है और जो ए एन सी प्रोसेसर होता है उसमें प्रोसेस होके नॉइज़ कैंसिल होता है। तो यही चीज़ है दोस्तों। और मैं आपको बता दूं कि ये जो ईयरफोन है ये टूटा हुआ आया था मेरे पास। इसका जो ये देख सकते हैं आप, ये हल्का आपको थोड़ा सा ऐसा बैंड जैसा दिख रहा होगा, तो ये टूटा हुआ आया था, आपको क्रैक भी नज़र आ रहा होगा, ये अंदर से देख सकते हैं आप टूटा हुआ है।
तो टूटा हुआ है ये, और इसका जो मैग्नेट वगैरह सब जो है टूट गया है, ये देखिए। तो इसमें और मैग्नेटिक स्विच भी टूट गया है इसका, तो इसमें मुझे कुछ जुगाड़ करना पड़ा है। तो इसमें जुगाड़ करने के लिए इसका मैग्नेटिक रखने के लिए दोस्तों इसमें मैंने एक्स्ट्रा जो है स्पीकर का जो मैग्नेट लगाया ताकि ये चिपका रहे, ठीक है। उसके बाद जो है इसमें मैंने एक छोटा स्विच लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक स्विच लगाया हुआ है। मैग्नेटिक स्विच की मैं वायर आपको बता देता हूँ कौन सी है। इसमें मेन वायर दो हैं, आपको कौन कौन सी चिपकानी है। तो ये आप देख सकते हैं इधर से वायर ये वाली, ये देख सकते हैं आप, ये ग्रीन वायर। अब दोस्तों इसमें जो ग्रीन वायर देखिए, यहाँ पर जो ग्रीन वायर है, देखिए दोस्तों ये जो ग्रीन वायर है ये यहाँ अटैच्ड है। तो ये ग्रीन वायर की बात नहीं कर रहा मैं, मैं उस ग्रीन वायर की बात कर रहा हूँ जो नीचे डायरेक्ट यहाँ से आया हुआ है, मेन जो वोल्टेज का है। और उसके बाद येलो वायर, येलो वायर जो है दोस्तों दोस्तों ये एच एल का है, यानी ये स्विच का है। तो यहाँ पर ये डायरेक्ट कनेक्ट हुई है ये वायर, येलो वायर जो है डायरेक्ट कनेक्टेड है, तो ध्यान रखिएगा ये बात। स्विच जो है, अब इन दोनों के बीच में, इन दोनों को ही जब हम शॉर्ट कराते हैं तो ये जो है ऑन हो जाता है। अभी देखिए ये ऑफ कंडीशन में है, और अब जो है मैं इसको स्विच ऑन करता हूँ। तो कि ये स्विच मैंने जो लगाया हुआ दोस्तों, ये आईफोन का जो साइलेंट मोड वाला स्विच होता है, मैंने वो लगाया हुआ है। देखिए ऑन हो गया है ये, और ऑफ़ करने के लिए मुझे बस इसको ऐसे करना है। तो ये स्विच है दोस्तों, ये मैंने आईफोन का स्विच लगाया हुआ है, ध्यान रखिएगा। आईफोन का कौन सा स्विच है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये है वो स्विच। यहाँ पर ऑन ऑफ वाला स्विच होता है आईफोन को साइलेंट करने के लिए। तो यही स्विच मैंने इसमें लगाया हुआ है। पहले तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था तो कि इसमें कौन सा स्विच मैं आखिर लगाऊं छोटा सा। फिर मुझे याद आया कि ये ऐसे स्विच जो हैं छोटे-छोटे आईफोन्स में लगे होते हैं। तो ये जो स्विच है आईफोन्स में ही मिलेगा दोस्तों आपको, और कुछ वन प्लस के मॉडल्स में। तो वन प्लस के मॉडल को ज़्यादा चलाता भी नहीं है, और आईफोन के जो है ख़राब मॉडल आपको बहुत मिल जाएंगे। तो ये वो स्विच है।
तो इस स्विच को मैंने कनेक्ट कर दिया है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ग्रीन वायर और येलो वायर। और बाकी आप लोग वायरिंग देख लीजिए, शायद आपको ज़रूरत पड़ जाए वायरिंग की। तो वायरिंग दोस्तों ये है इसकी, देखिए यहाँ पर एक ग्रीन वायर जुड़ी हुई है, ठीक है, और उसके बाद यहाँ गोल्डन वायर जुड़ी हुई है यहाँ पर नीचे, और इसके बाद यहाँ पर ये आपकी ऑरेंज वायर है, और यहाँ पर ये देख सकते हैं ये ब्राउन वायर है, यहाँ पे ये ब्राउन वायर ए लिखा हुआ है इस पर। और उसके बाद यहाँ पर येलो वायर है जो कि मैग्नेटिक स्विच की है। फिर उसके नीचे एक और पर्पल वायर मिलेगी आपको, यहाँ देख सकते हैं ये पर्पल वायर इसके बगल में लगी हुई है यहाँ पे, इसके नीचे ब्राउन के नीचे पर्पल वायर। तो ये है इसकी वायरिंग। अब मैं आपको स्पीकर में चेक करा देता हूँ। ग्रीन वायर देखिए ब्रेक हो गया है, ये ग्रीन वायर भी लगी हुई है यहाँ पे, पर्पल के बगल में दोस्तों ग्रीन वायर भी लगा हुआ है यहाँ पे। और ये देख सकते हैं इस पर जो वायरिंग है ये देख सकते हैं आप, दो ब्लू एंड गोल्डन वायर जुड़ी हुई है यहाँ पे, और वाइट वायर जुड़ी है यहाँ पे। रेड एंड गोल्डन वायर दोस्तों, ये है रेड एंड गोल्डन वायर यहाँ जुड़ी हुई है। और ये एक और वायर है, ये रेड एंड ग्रीन वायर है दोस्तों, रेड एंड ग्रीन वायर ये यहाँ जुड़ी हुई है। तो ये आपको वायरिंग दिख गई है दोस्तों। अगर आपको इसके स्विच का वीडियो देखना है कि इसके स्विच को ईयरबड में कैसे फिट किया है और कहाँ फिट किया है मैंने, तो मेरा आने वाला वीडियो आप देख सकते हैं। उसके लिए मेरा चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching.